Hello guys, welcome to our channel Easy Tutorial Point. तो आज के इस वीडियो में हम लोग last government engineering college GCETTB के ऊपर फुल रिव्यू करने वाले हैं, यानी government college of engineering and textile technology Berhampore के ऊपर फुल रिव्यू करने वाले हैं। जैसे कि आप लोग जानते हो, इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद पूरा एफिलिएशन देखेंगे क्या क्या एफिलिएशन है इस कॉलेज में, पूरा कैंपस देखेंगे इस कॉलेज का, क्या क्या कोर्स प्रोवाइड करता है ये कॉलेज एंड कितने ब्रांच में आप लोग एडमिशन ले सकते हो इस कॉलेज में एंड हर एक ब्रांच में कितने इंटेक कैपेसिटी है, एडमिशन एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखेंगे। उसके बाद WBJEE 2020 Cutoff कितना गया था वो भी देखेंगे, JELET 2020 Cutoff कितना गया था वो भी देखेंगे एंड इस कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, फीस स्ट्रक्चर देखेंगे and placement record most important मुझे बहुत अच्छा लगा प्लेसमेंट रिकॉर्ड, वो भी हम लोग इस कॉलेज में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इंट्रोडक्शन से। तो this college established on 19 जुलाई 1927, यानी बहुत पुराना कॉलेज है तो हिस्ट्री बहुत बड़ा होगा, तो मैं शॉर्ट करके मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ओके, 1940 में initially 3 years diploma course start हुआ था in textile technology and 2 years artisan course start हुआ था एंड इसी साल में इस कॉलेज का रीनेम्ड हुआ था बंगाल टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट। देन फिर से 1958 में कॉलेज रीनेम्ड हुआ था college of textile technology and initially BSc tech degree start हुआ था in textile technology affiliated to university of Kolkata. Then 1963 में 4 इयर्स बीएससी टेक स्टार्ट हुआ था। देन 1998 में एफिलिएशन ट्रांसफर हुआ university of Kalyani BSc tech, उसके बाद बीएससी टेक चेंज होके बीटेक एआईसीटी नॉर्म्स के मुताबिक हुआ। उसके बाद 2001 में फाइनली मैकाउट के अंदर एफिलिएशन गया एंड कंप्यूटर साइंस स्टार्ट हुआ एंड 2020 से इसका रीनेम्ड हुआ government college of engineering and textile technology. Okay, and CSE and बाकी ब्रांच 2001 से स्टार्ट हुआ इस कॉलेज में। ओके, तो यही था इस कॉलेज का पूरा हिस्ट्री। सो अभी आते हैं एफिलिएशन फॉर दिस कॉलेज। तो this college approve by AICTE, All India Council for Technical Education and affiliated by MAKAUT Maulana Abul Kalam Azad University and Technology. NAAC आपको देखने को नहीं मिलेगा, National Assessment Accreditation Council and NBA National Board Accreditation आपको देखने को नहीं मिलेगा। बट 2004 में एंड 2015 में Textile Technology ब्रांच में एनबीए था, अभी किसी भी ब्रांच में एनबीए नहीं है। और NIRF National Indian Ranking Framework rank भी इस कॉलेज में नहीं है। हालांकि बहुत पुराना कॉलेज है बट 2001 से, अ, सीएसई और बाकी जो ब्रांच है वो ऐड हुआ, इसीलिए इस कॉलेज में एनबीए इस ब्रांच में आपको देखने को नहीं मिलेगा और, अ, बाकी जो एफिलिएशन है एनबीए नैक वो भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो यही था इस कॉलेज का एफिलिएशन। तो अभी बात कर लेते हैं पूरा कैंपस, तो एक बार पूरा कैंपस देख लो, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। ओके, सो कैंपस कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो ये रहा, आप लोग देख सकते हो college of textile technology Berhampore degree student for the session 1965 to 69 का बैच आप लोग देख सकते हो। और ये रहा इस कॉलेज का principal doctor Abhijit Biswas, officer in charge principal इस कॉलेज का। एंड अभी आते हैं बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर इस कॉलेज का, तो आप लोग देख सकते हो नंबर ऑफ क्लासरूम 32 है एंड नंबर ऑफ बुक्स है लाइब्रेरी में 14,401, बहुत ही कम बुक है, हालांकि पुराना कॉलेज है तो बुक ज़्यादा होना चाहिए। तो नंबर ऑफ ई क्लासरूम है 20, लैब है इस कॉलेज में 35 लैब है, वर्कशॉप येस है, कॉमन कंप्यूटर सेंटर येस है and number of common computers है 240 कंप्यूटर्स है। इंडोर फैसिलिटी येस है, आउटडोर फैसिलिटी येस है। Number of seats in boys hostel, boys hostel में टोटल 100 सीट है, बहुत ही कम सीट है। एंड गर्ल्स हॉस्टल आपको देखने को नहीं मिलेगा, बॉयज कॉमन रूम 1 है एंड गर्ल्स कॉमन रूम 1 है। तो अभी आते हैं course branch and intake capacity. तो इस कॉलेज में दो ही कोर्स प्रोवाइड करता है, एक होता है बीटेक, एक होता है एमटेक। बीटेक में आपको टोटल 4 ब्रांच देखने को मिलेगा एंड एमटेक में ओनली 1 ब्रांच आपको देखने को मिलेगा। ओके, तो बीटेक में आप लोग WBJEE and JELET के थ्रू एडमिशन ले सकते हो एंड एमटेक में आप लोग गेट के थ्रू एडमिशन ले सकते हो। ओके, तो आप लोग देख सकते हो बीटेक, तो बीटेक Textile Technology में इनटेक कैपेसिटी है 60, इनटेक कैपेसिटी एनबीए नहीं है एंड फैकल्टी है ओनली 3 नंबर ऑफ फैकल्टी है। Textile Technology एमटेक में ओनली 18 नंबर ऑफ सीट है एंड एनबीए नहीं है, 0 फैकल्टी है, यानी 0 लिखा है, फैकल्टी तो होगा ही। देन कंप्यूटर साइंस के लिए 44 इनटेक कैपेसिटी है, नो एनबीए 8 फैकल्टी है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए 30 इनटेक कैपेसिटी है, नो एनबीए 4 फैकल्टी है एंड इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए 30 इनटेक कैपेसिटी है, नो एनबीए 5 फैकल्टी है। ओके, तो फैकल्टी इस कॉलेज में बहुत ही कम है। सो अभी आते हैं most important topic, WBJEE 2020 cut off कितना गया था। तो मैं एक ही ब्रांच का बताऊंगा, बाकी ब्रांच आप लोग वीडियो पॉज करके देख लेना। तो सीएससी का मैं बताता हूँ, ओपन कैटेगरी का मतलब होता है जनरल कैटेगरी, ओवर का मतलब होता है ओपन रैंक एंड सीआर का मतलब होता है क्लोज रैंक। तो ओपन रैंक हुआ था सीएससी के लिए, आप लोग देख सकते हो 3013 से ओपन हुआ था एंड क्लोज हो गया था 5501। एंड ओपन माने जनरल पीडब्ल्यूडी के लिए आप लोग देख सकते हो 66,959 To 63,959। OBC A के लिए आप लोग ओपन रैंक हुआ था 8,868 एंड क्लोज हो गया था 14,351। तो आप अगर ओबीसी ए से बिलोंग करते हो एंड आपके पास विद इन 10,000 रैंक है तो आप लोग बिल्कुल इस कॉलेज में सीएससी ब्रांच में एडमिशन ले सकते हो। देन ओबीसी बी के लिए 6,057 टू 6,071 एंड एससी के लिए आप लोग 11,498 से ओपन हुआ था एंड क्लोज हो गया था 13,626। एसटी के लिए 33,970 एंड 39,429 एंड टीएफडब्ल्यू के लिए ट्यूशन फ़ी वेवर जो होता है उसके लिए आप लोग देख सकते हो 3,897 से ओपन हुआ था एंड क्लोज हो गया था 4,612। तो आप अगर ओपन एंड क्लोज रैंक के अंदर आपका अगर रैंक आता है तो इस कॉलेज में आपको डेफिनेटली एडमिशन मिलेगा ही मिलेगा। ओके, ये तो गया राउंड वन, अभी राउंड टू का है, राउंड थ्री का है, वो अभी आप लोग वेबसाइट में जाके देख सकते हो। ओके, तो अभी आता है JELET 2020 Cutoff. तो JELET के ऊपर कोई ऑफिशियली Cutoff नहीं निकलता, बट मेरे पास सीट इन्फॉर्मेशन है। सीएससी के लिए टोटल सीट है इलेवन, इलेक्ट्रिकल के लिए सिक्स, मैकेनिकल के लिए टेन एंड Textile Technology के लिए फोर्टीन। ओके, तो ऐसा ही सीट रहता है इस कॉलेज में, आपको चार ही ब्रांच देखने को मिलेगा, तो कंपटीशन लेवल थोड़ा ज़्यादा हो सकता है सीएससी के लिए, इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल के लिए। ओके एंड सो आपको विद इन वन थाउजेंड के अंदर रैंक रखना होगा, GMR general merit rank within one thousand के अंदर रखना होगा, तो ही आप इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। ओके, तो अभी आगे बढ़ते हैं इस कॉलेज का फ़ीस स्ट्रक्चर। तो ये रहा इस कॉलेज का फ़ीस स्ट्रक्चर, आप लोग देख सकते हो फ़ीस स्ट्रक्चर बहुत ही कम है। सो पर सेमेस्टर आपको थ्री थाउजेंड देना पड़ेगा एंड ईयरली आपको सिक्स थाउजेंड देना पड़ेगा। और सीएससी के लिए आपको पर मंथ वन थाउजेंड देना पड़ेगा, यानी पर सेमेस्टर आपको सिक्स थाउजेंड देना पड़ेगा एंड पर ईयर आपको ट्वेल्व थाउजेंड देना पड़ेगा ओनली फॉर सीएससी। एंड बाकी जो ब्रांच है उसके लिए आपको पर semester three thousand and per year six thousand आपको देना पड़ेगा, तो बहुत ही कम है। ओके, सो अभी आते हैं most important topic placement record. तो मैं 2016, 2017, 2018, 2019, 2020 का प्लेसमेंट रिकॉर्ड आपको दिखाऊंगा, तो आप लोग देख सकते हो।
सो, ये रहा इस कॉलेज का official website, training and placement record आप लोग देख सकते हो। नीचे सारे कंपनीज का नाम लिखा है, कौन कौन से कंपनीज आता है इस कॉलेज में। ओके, तो आप लोग वीडियो पॉज करके देख लेना, बहुत सारे कंपनीज आता है। ओके, सो इसमें आपका प्लेसमेंट रिकॉर्ड मिल जाएगा हर एक ईयर का। तो मैं 2017 का दिखा रहा हूँ, तो आप लोग देख सकते हो 2017 पासिंग आउट बीटेक बैच, जिसका जो कंप्यूटर साइंस का आप लोग देख सकते हो टोटल स्टूडेंट था 49, एलिजिबल स्टूडेंट था 40 एंड नंबर ऑफ प्लेसमेंट जो हुआ था 65% प्लेसमेंट हो गया था। एंड हायर स्टडी के लिए 12 स्टूडेंट गया था। एंड एवरेज सैलरी था 3.2 लाख, हाईएस्ट सैलरी था 20 लाख, लोएस्ट सैलरी था 1.8 lakh and number of companies visited 18 companies आया था। ओके, 2017 में एडोब ने ऑफर किया था 20 लाख, बट कोई स्टूडेंट सिलेक्ट नहीं हुआ। ओके, बाकी आप लोग वीडियो पॉज करके देख लेना। सो ये रहा 2017 का प्लेसमेंट रिकॉर्ड, स्टूडेंट का नाम, ईमेल आईडी, ब्रांच एंड कौन से कंपनीज में प्लेस्ड हुआ है। और ये रहा 2016 का pass out batch, 3 lakh average salary था, हाईएस्ट सैलरी 4.5 लाख एंड लोएस्ट सैलरी था five lakh. Total seventeen companies आया था इस कॉलेज में, तो आप लोग देख सकते हो पूरा कंपनीज का नाम, क्या क्या कंपनी आया था। ओके, नीचे लिखा है। और ये रहा 2016 का placement record, student name, email and कौन कौन से कंपनी में प्लेसमेंट मिला था एंड ब्रांच लिखा है, मेंशन किया गया है, आप लोग देख सकते हो पूरा लिस्ट। ओके, तो यही था 2016 2017 का प्लेसमेंट रिकॉर्ड।
और as per W B J E B record 2019 में 37% स्टूडेंट प्लेस्ड हो गया था। मैक्सिमम सीट था 6 लाख पर एनम, एवरेज सीट था 2 लाख पर एनम। 2018 में 37.5 स्टूडेंट प्लेस्ड हुए थे। Maximum CTC 6 lakh per annum and average CTC 2 lakh per annum. 2017 में 40% स्टूडेंट प्लेस्ड हुए थे, 15 लाख पर एनम था maximum CTC and average CTC था 2 लाख पर एनम। ओके, तो यही था पूरा प्लेसमेंट रिकॉर्ड इस कॉलेज। तो आप अगर एडमिशन लेना चाहते हो इस कॉलेज में तो बिल्कुल एडमिशन ले सकते हो 4 इयर्स बीटेक या 3 इयर्स बीटेक के लिए। तो बिल्कुल मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा इस कॉलेज के लिए, तो आप लोग बिल्कुल एडमिशन ले सकते हो। तो ओवरऑल अगर वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक करके जाना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।